BJP कहती है कि जनता और जनता का जनादेश सबसे बड़ा होता है, लेकिन इस बार बड़ी उदारता इसमें दिखाई दे रही है। धामी साहब हो या केशव प्रसाद मौर्य हो, चुनाव हार गए लेकिन टीम में शामिल कर लिया गया, वो भी उप मुख्यमंत्री दोबारा बनाए गए हैं।
जी, बहुत।
24 के पहले कोई नाराजगी कहीं पर किसी बड़े नेता का मोल नहीं लेने के मूड में BJP दिखाई देती है। क्या मैं सही नहीं कह रही?
देखिए, आपका सवाल वाजिब है और आपने अच्छा किया कि ये सवाल पूछा। जब उत्तराखंड में हम लोग चुनाव के मैदान में थे तो किस तरह की चर्चा वहां से आ रही थी, आप तो खुद ही देख रही थी।
हम्म।
ऐसा कहा जा रहा था BJP लड़ाई में नहीं है, कांग्रेसियों ने लड्डू बनवाने शुरू कर दिए और रिजल्ट आया तो धामी जी के नेतृत्व में वो चुनाव पूरा लगा लड़ा गया।
हम्म। हम्म।
और धामी जी ठीक है अपना चुनाव नहीं जीते वो सीट पर, लेकिन उनके नेतृत्व में पूरा उत्तराखंड हम वापस आए, ये भी बड़ी बात है।
हम्म। हम्म।
उत्तराखंड में दोबारा वापस आना, पूरी ताकत से आना, तो पार्टी ने उनके ऊपर दाव लगाया।
हम्म।
केशव प्रसाद मौर्य जी तो पहले ही पूरी सरकार में एक बड़े चेहरे के तौर पर योगी जी के शाने बशाने वो चलते रहे और बहुत मेहनत की। और अपने चुनाव क्षेत्र में सही है कि वो अपना चुनाव क्षेत्र जहां पे वो लड़ रहे थे वहां नहीं जीत पाए, लेकिन एमएलसी रहते हुए वो तो डिप्टी सीएम थे ही और उत्तर प्रदेश का एक बड़ा नाम है, इसलिए योगी जी ने अपने उस सहयोगी को नहीं छोड़ा। और वहां पर क्योंकि ऐसी व्यवस्था है, और जहां धामी जी का सवाल है फिर वहां से चुनाव लड़के वो जरूर जीत के आएंगे। तो कहीं पर अगर हमारी सरकार नहीं आती, जोड़ तोड़ की सरकार होती, तो आपका ये सवाल जायज होता। लेकिन धामी जी के नेतृत्व में हम चुनाव जीते या नहीं जीते, ये कोई कहेगा कि उनके नेतृत्व में नहीं जीते, जबकि उत्तराखंड के लोग मोदी जी को बहुत प्यार करते हैं, पूरे देश में लोग प्यार करते हैं, लेकिन उत्तराखंड में जब भी हम प्रचार में गए तो हमें लगा कि इतनी मोहब्बत, ऐसा लगता है कि जैसे गुजरात के नहीं हो वहीं के हों, उनको लोग नेता से भी ऊपर का स्थान देते हैं।
ठीक है।
तो इसलिए बड़े नेता हैं और केशव प्रसाद मौर्य जी को कैसे छोड़ा जा सकता है?
अरे आप अभी से यूपी के बहाने गुजरात पर भी नजर टिकाने लगे। आज लग रहा था सर कि गुजरात का चुनाव प्रचार शुरू हो गया है। बहरहाल तस्वीरें हम दिखा रहे हैं, एक बार जल्दी से अपने दर्शकों को कुछ जानकारियां दे दें, क्योंकि ए, एक एक मुस्लिम एक मुस्लिम मंत्री शामिल किया गया है, दानिश आजाद अंसारी।
नहीं, नहीं जी,
इसको किस तरह से देखें, वो भी देखिए सहयोगी दल का।
नहीं नहीं, वो हमारे ही हैं। ये अंजना जी, वो दानिश आजाद अंसारी BJP के माइनॉरिटी मोर्चा के महामंत्री जी, और वो BJP के हैं, कार्यकर्ता हैं, और जो वो पूरब से आते हैं और उनको राज्य मंत्री बनाया गया है।
हाँ, दानिश जी BJP के, हाँ ठीक है, ठीक है
हम लोगों को तो हर बार सवाल होता है कि भाई आप टिकट कितना देते हैं, रिप्रेजेंटेशन देते कि नहीं। लेकिन देखिए इस बार, पिछली बार मोहसिन रजा लखनऊ से लिया था, इस बार पूरब से, और वो एक
ये भी दिलचस्प है सर। आप आप वाकई टिकट टिकट के लायक किसी को नहीं समझते, लेकिन एक साहब को आपने मंत्री बना लिया है रिप्रेजेंटेशन दिखाने के लिए।
जी पूरब से उनको लिया है।
आ रही हूं अभिषेक जी, अभिषेक जी आ रही हूं। महिला पांच, पांच महिलाएं मंत्रिमंडल में शामिल की गई हैं, जिसमें एक कैबिनेट मंत्री बेबी रानी मौर्य, लेकिन इसके अलावा गुलाब देवी जो कि राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार बनाई गई हैं, और ये देखिए प्रतिभा शुक्ला जो कि राज्य मंत्री बनाई गई हैं, रजनी तिवारी राज्य मंत्री बनाई गई हैं, और इसी के साथ विजय लक्ष्मी गौतम जो कि राज्य मंत्री बनाई गई हैं। मुस्लिम एक चेहरा भारतीय जनता पार्टी के जो मुस्लिम मोर्चा के से जुड़े हुए थे उनको बनाया गया है। इसी के साथ आपको बता दें आठ ब्राह्मण, छह ठाकुर, कायस्थ एक, भूमिहार दो, जाट पांच, दलित आठ, एक मुस्लिम जिन्हें बनाया गया है। इसी के साथ प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र वाराणसी से तीन लोग, अनिल राजभर जो कि शिवपुर से विधायक हैं, कैबिनेट मंत्री पद उन्हें दिया गया है, रविंद्र जायसवाल उत्तरी वाराणसी से विधायक बनाए गए हैं, राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार, और इसी के साथ दयाशंकर मिश्र दयालु को भी राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार। आज तो खुशी का दिन है इनके लिए अभिषेक जी, लेकिन बधाई के साथ धीरे से अखिलेश जी ने कह दिया कि ये तो स्टेडियम ही हमारा है, हमारा ही बनाया हुआ स्टेडियम है। अभिषेक जी,
अरे अंजना जी देखिए ना, रंग देखिए, स्टेडियम का रंग क्या है, हरा रंग है, लाल रंग है। ये समाजवादी की स्टेडियम है। अखिलेश जी ने ये स्टेडियम बनाया था। बहुत बहुत बधाई हो इनको कि अखिलेश जी के बनाए हुए स्टेडियम में इन्होंने शपथ ली है। अब फीनिक्स पलासियो मॉल है, अब सब वहां BJP कार्यकर्ता वहां जाके एंजॉय कर रहे हैं, आइसक्रीम खा रहे हैं, अच्छी बात है।
आप आप हरी घास के लिए कह रहे हैं, हरा रंग, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, बाहर से भी ये स्टेडियम की कुछ तस्वीरें हमें दिखानी चाहिए।
ये उसको भी अखिलेश जी ने बनाया है। और पीछे मेदांता हॉस्पिटल है, उसने भी अखिलेश जी बनाया है।
अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम, अब पीछे हरी घास दिख रही है तो आप कह रहे हैं हरा रंग ये समाजवादी पार्टी का या कुर्सियों की तरफ इशारा है आपका?
हाँ नहीं नहीं, आप स्टैंड पे देखिए, स्टैंड का रंग देखिए। अरे अंजना जी, मैं सिर्फ कहना चाहता हूं, ये कह रहे हैं कि सबका साथ सबका विश्वास, सबका साथ।
अच्छा, स्टैंड दिखाई दे, हाँ हाँ।
हाँ स्टैंड, स्टैंड दिखाइए, स्टैंड दिखाइए। <laughs> नहीं, मैं कहना चाहता हूं सबका साथ सबका विकास। अरे मोहसिन रजा साहब का क्या हो गया? अंजना जी इतने बार वो Halla Bol और दंगल में आके इतनी मेहनत करके प्रचार किया है भाजपा के लिए, बाबा के लिए, कहाँ है मोहसिन रजा साहब?
आपको दिनेश शर्मा की चिंता नहीं होती, आपको मोहसिन रजा की चिंता हो रही है।
उनको क्यों नहीं दिए?
आपको दिनेश शर्मा जी की नहीं हो रही है चिंता, उप मुख्यमंत्री थे।
नहीं नहीं, मुझे दिनेश शर्मा की भी चिंता होती है। नहीं नहीं, बहुत चिंता होती है। अरे जितिन प्रसादा ने क्या काम किया है भाजपा के लिए?
हम्म
दिनेश शर्मा मेयर थे लखनऊ के, इतने साल से मेहनत कर रहे हैं, और एक परिवारवाद जितिन प्रसाद को फिर मंत्री बनाया इन्होंने। Jitin Prasad is he deserving, merit है उनपे मंत्री बनने का भाजपा में?
बहुत बहुत हमदर्दी हमदर्दी दिखा रहे हैं आप।
ठीक है शाहनवाज जी, एक जवाब दे दीजिए, उसके बाद दो और मेहमान हमारे साथ जुड़ गए।
बताइए, दिनेश शर्मा को बनाइए। अरे सिद्धार्थनाथ सिंह, सिद्धा, सिद्ध, सिद्धार्थनाथ सिंह,
ठीक है, शरद प्रधान और विनोद अग्नि
सिद्धार्थनाथ
नहीं नहीं,
अब निगेश अवस्थी जी भी हमारे साथ जुड़ गए।
सिंह को क्यों आपने ड्रॉप कर दी?
ठीक है।
देखिए वो हमारे, देखिए वो हमारे कार्यकर्ता हैं, चाहे वो मोहसिन रजा हो या सिद्धार्थनाथ सिंह हो या श्रीकांत शर्मा हो या अन्य नेता हो, पार्टी हमारे यहाँ और लोगों के लिए जो मंत्री बनते हैं उनके लिए बहुत बड़ा पद होता है।
सिद्धार्थनाथ सिंह इतने मेहनत करते थे, इलाहाबाद वेस्ट से जीते। सिद्धार्थनाथ सिंह जीते इलाहाबाद वेस्ट से।
भारतीय जनता पार्टी में हर कार्यकर्ता के लिए ये ज़िम्मेदारी होती है। कोई पार्टी में काम
वाह
अच्छा,
करता है, कोई सरकार में काम करता है, सब लोग मिलकर काम करते हैं।
वाह वाह, शाहनवाज
इसमें आप हमारी हमदर्दी, इन लोगों के लिए
शाहनवाज जी,
तो जितिन प्रसाद ने जितिन प्रसाद ने क्या काम किया सर?
इतनी हमदर्दी क्यों दिखा रहे हैं आप? हम लोग तो
नहीं नहीं, हमदर्दी की बात नहीं है।
नहीं तो क्या आपसे पूछ के बनाएँगे?
आप सबका साथ सबका विश्वास कहते हैं और एक मुसलमान को मंत्री बनाते हैं, बीस परसेंट प्रतिशत है उनका पॉपुलेशन।
ये हमारी मर्ज़ी है, हमें जो लगेगा हम बनाएँगे, हम सबका विश्वास है, हमारे दरवाजे।
ठीक है, बनाइए तो सबका साथ सबका विश्वास मत कहिए, आप सबके साथ नहीं है, आप एक मुल्क के खिलाफ है आप लोग, बताइए ना।
अच्छा, आप 20 परसेंट में अखिलेश जी ने कभी मुख्यमंत्री क्यों नहीं बना दिया? आप सिर्फ़ वोट लेते हैं मुसलमानों का, आप लोग कहते हैं मुस्लिम का वोट चाहिए और मुख्यमंत्री बनेंगे अखिलेश
अरे आपके बाबा जी ने अस्सी बीस बोला था,
अभिषेक जी बारी बारी से, बारी बारी से।
जी, मुख्यमंत्री बनेंगे, मुख्यमंत्री बनेंगे मुलायम सिंह यादव, क्यों नहीं? नहीं, मैं कह रहा हूं कि पूरे मुस्लिम समाज के वोट के ठेकेदार बन जाते हैं।
चाहिए नहीं, वोट मिला है हमको,
कभी किसी मुस्लिम को मुलायम मुलायम सिंह को की जगह और अखिलेश जी की जगह किसी मुस्लिम को क्यों नहीं बना दिया था मुख्यमंत्री?
तो उसमें क्या है? हाँ, हम ठेकेदार है, हाँ उनके वोट के हम ठेकेदार है,
वोट लेंगे उनका और राजा बन जाएँगे खुद। क्यों भाई, क्यों नहीं बनाया? अब ठेकेदारी खत्म हो गई, ठेकेदारी खत्म हो गई, हम लोगों ने तोड़ दी है ठेकेदारी, अब नहीं देंगे, आखिरी बार दिया है।
हाँ वो दे रहे हैं ना वोट, तो क्या हुआ? मुसलमान हमको वोट देते हैं, इसमें शर्मनाक क्या बात है? इसमें देते हैं वोट।